हलो सातियों, नमस्कार सातियों, आज के इस लीडियो में देखेंगे जो राजस्थान रोडवेज कंड़क्टर यानि परीचालक की जो वैकेंसी आई है उसमें एक डाकुमेंट से अनिवारे वो है परीचालक सेरीटिफिकेट यानि परीचालक का जो लाइसेंस है वो लाइसेंस, किस प्रकार से बनवाना आपको, यह कहां पे बनता और कितने दिन का इसमें टाइम लगता है तो सबसे पहले तो आपके पास में कुछ सी डाकुमेंट्स होने चाहिए, वो डाकुमेंट्स लेके आपको कहां पे जाना आपका पैसिल मुख्याले पे यदि Red Cross Society है तो वहाँ पे जाना और अगर आपके डिस्टिक मुख्याले पे Red Cross Society है तो आपको डिस्टिक मुख्याले पे जाना आपको कुछ डाकुमेंट्स लेके जाना है पहला आधारकांट, दस्टिकी मारक सीट, जाती परमान पत्र, चरित्र परमान पत्र और पास्कोर्ट साइज फोटो ये डाकुमेंट्स आपको लेके कहां पे जाना आपकी Red Cross Society ये जिला मुख्याले पे होती जहां पे यानि कि Red Cross Society या तो तैसिल मुख्याले पे मिल तो वहां पर आपकी Seven Days की Training होगी, पांस से साथ दिन किसकी Training होती है, वहां पर रेगुलर आपको क्लास हैं दी जाती है इसके बारे में, पांस से साथ दिन आपकी Regular Training होने के बाद में, फिर देखो आपको ये Certificate है, वो लगबग लगबग एक मनत के बाद में मिलेगा आपक तो वैसे भी आपके पास में डेट महीने का टाइम है, जो परिच्चालक की रेकेंसी है, उसमें डेट महीने का टाइम है, लेकिन यहां पर फीस की अगर बात हो जाए, तो ग्यारा सू से पंदरा सू रुपे के आसपास में आपकी इसमें फीस लगने वाली है, और आने का टाइम है, वो इतने टाइम बागने आपका आजाएगा, इसके बाद में आपको फिर कुछ और डाकुमेंट्स है, वो बनवाने हैं, एक है आपको यहन की पुलिस वेरिफिकेशन, यह पुलिस वेरिफिकेशन भी यहां पे लेके जाना, पुलिस वेरिफिकेशन यह आपको conductor का license बनवाने के लिए यही सारे documents है वो आपको online करवाना जितने भी आपके मूल दस्ता बेज़े उनकी photocopy है वो scan होगी और आपको online करवा देना किसी भी इमित्र से किसके लिए online करवा होगे आप conductor license के लिए आपको online करवा देना है फिर वो जो आपको print देगा जैसे अपने फोरुम बरते हैं रपने को फोरुम का print आउट देता है वो print देगा उस print को आपको RTO office लेके जाना है और आप वहाँ पे लगबल लगबा आपके 600 रुपे जमाऊंग आदार कार दस्वी की मारक सीट जाती परमान पत्र चरीतर परमान पत्र पास्कोर्ट साइज फोटो पुलिस वेरिफिकेशन और मेडिकल सरेटिफिकेट यह आप वहाँ पे जाके सारे डाकुमेंट्स दे दोगे उसके बाद में आपका है conductor certificate है वो बनके तैयार हो जाएगा उसमें भी कुछ दिन का समय लग जाएगा लेकिन मुझे लगता है कि लास्ट तक आपके फोरुम बरेंगे यानकि आपसे डेट महीने का टोटल टाइम है तो तब तक आपका अगर अभी आप सुरू करोगे एक दो दिन में यह परकिरिया तो तब तक आपका सारा यानकि ज लाइट ड्राइव लाइसेंस जरूर बनवाबे लाइट ड्राइविंग लाइसेंगे कंडक्टर को भी बस ठर्येव करनी पढ़ सकती तो इसलिए let driving लाइसेंस जी राइसेंस आप बनवाले यह यहीजी सा प्रोशेश है लेकिन इसमें टाइम जरूरुर लगता है जो पहल